जय हिंद दोस्तों, मैं Manik Nayak आप सबको अपने यूट्यूब चैनल पे welcome करता हूँ। आज हम लोग BPSC 70 प्रीलिम्स के रिगार्डिंग में EDUTERIA के 5000 MCQ सीरीज का सेट नंबर 13 का यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले हम लोग थोड़ा प्रीलिम्स के रिगार्डिंग तो कर रहे हैं, मेंस के रिगार्डिंग थोड़ा बात करें कि हम लोगों ने free mains answer writing series start किया है, जो आप फ्री में देख सकते हैं। और हम लोग आज का जो क्वेश्चन है, आज का क्वेश्चन है आपका स्वतंत्रता संग्राम के बारे में, जो कि आपका 38 मार्क्स में लिखना है और कल शाम साढ़े सात बजे से लेकर आठ बजे तक के हमारे टेलीग्राम चैनल पे अपलोड करना है आपको। अगर आपको लिंक नहीं मिल पाता है तो आप हमें six two double zero nine double two zero three two पर मैसेज कर सकते हैं। वैसे लिंक यहाँ पे प्रोवाइड किया किया गया है at the rate B P S C underscore my underscore notes पे, ठीक है। तो नहीं मिल पाता आप हमें मैसेज कीजिएगा टेलीग्राम या व्हाट्सएप पे, आपको डायरेक्टली लिंक सेंड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो लिखते रहिए, बढ़ते रहिए। आते हैं हम लोग अपने आज के प्रीलिम्स वाले टारगेट पे। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, इनमें से सदिश राशि कौन सा है? तो सदिश राशि बताना है, ये हो जाएगा आपका चाल प्रवणता, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनमें से सदिश राशि आपका चाल प्रवणता हो जाएगा। नेक्स्ट है, देखिए एक तो होता है वेक्टर होता है, वेक्टर में क्या होता है, इसमें मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन दोनों होना चाहिए। लेकिन स्केलर जो होता है, जो कि अदिश होता है, जो कि इसमें सिर्फ और सिर्फ क्या होता है आपका डायरेक्शन नहीं होता है, सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, ये आपका स्केलर क्वांटिटी होता है। नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से कुल अस्थिरीकृत कार्बन डाइऑक्साइड का लगभग आधा भाग पृथ्वी पर कौन अस्थिरीकृत करता है? यानी प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से कुल अस्थिरीकरण जितना होता है उसका आधा पार्ट जो है पृथ्वी पर कौन करता है, तो ये आपका शैवाल करता है। शैवाल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। रक्त शर्करा को नियंत्रित करने के लिए इंसुलिन का स्रवण निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि करती है? तो इंसुलिन कौन करता है? तो अग्नाशय करता है, यानी आपका जो पैंक्रियाज होता है वो करता है। तो इंसुलिन कहाँ से निकलता है? पैंक्रियाज से निकलता है। कौन से सेल से? बीटा सेल से हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा डीएनए में, और याद रखना है कि इंसुलिन में कौन सा मेटल पाया जाता है? तो जिंक पाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा डीएनए में नहीं पाया जाता है? डीएनए में आपका एडेनिन होता है, थाइमिन होता है, साइटोसिन होता है, यूरासिल नहीं होता है, ठीक है। डीएनए में यूरासिल नहीं होता, आरएनए में होता है। इनमें से किसकी उपस्थिति के कारण मानव रक्त का रंग लाल होता है? तो लाल रंग किसके वजह से होता है? तो हेमोग्लोबिन के वजह से लाल रंग होता है। हेमोग्लोबिन किसके लिए आता है? आयरन, इसमें आयरन होता है। और ये जो सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव होता है किसके प्रति? तो आपका सी ओ टू के, सी ओ के प्रति अट्रैक्टिव होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड के प्रति इसका ज़्यादा अट्रैक्शन है।
सिंधु घाटी सभ्यता के अंतर्गत प्राप्त लिपि लिखी जाती है। तो लिपि कैसे लिखी जाती है? तो पहली पंक्ति दाईं से बाईं और वह दूसरी पंक्ति बाईं से दाईं लिखी जाती है। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है, आपको याद कर लेना है इसको। और कैसे, कैसा लिपि होता था? पिक्चोग्राफिक लिपि होता था, जिसको बोस्टोफेडोन के नाम से जानते थे। नेक्स्ट है बौद्ध, प्रथम बौद्ध संगीति के अध्यक्ष कौन थे? तो मैंने सारे का बता रखा है कि प्रथम बौद्ध संगीति के महाकश्यप थे, सबाकामी दूसरे के थे, वासुमित्र जो थे तीसरे चौथे के थे, और अश्वघोष इनके डेपुटी थे, और तीसरे वाले में कौन थे? मोगली पुत्र तीतस थे। निम्न में से कौन एक प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है? तो प्राकृतिक बंदरगाह आपका मुंबई है, कोचीन है, विशाखापट्टनम है। चेन्नई बंदरगाह आपका नेचुरल नहीं है। घेरे की नीति, रिंग फेंस पॉलिसी कहते हैं इसको। घेरे की नीति या सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति का जनक किसे कहते हैं? तो यह हेस्टिंग हो जाएगा, वॉरेन हेस्टिंग इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। रिंग फेंस पॉलिसी जो है आपका वॉरेन हेस्टिंग का था। वामपंथी विचार, विचारों पर आधारित फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कब हुआ था? तो 1939 में सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। नेक्स्ट है ग्यारह नंबर, विश्व में मछली उत्पादन की दृष्टि से महत्वपूर्ण ग्रैंड बैंक किस स्थान पे मिलता है? तो ग्रैंड बैंक कहाँ पे मिलेगा? ये आपका अटलांटिक महासागर के उत्तर पश्चिम क्षेत्र में। अटलांटिक महासागर के उत्तर पश्चिम क्षेत्र में ग्रैंड बैंक मिलेगा, जहाँ पे आपका मछली पालन होता है, जहाँ पे गर्म जलधारा और ठंडी जलधारा मिलती है, उसको वहाँ पे मछली के लिए काफ़ी जगह अच्छा होता है। यहाँ पे देखिए आप कैटरबरी कहाँ पे, कैटरबरी आपका न्यूजीलैंड हो जाएगा, पुस्ताज हंगरी हो जाएगा, कहाँ है, वेल्स आपका दक्षिण अफ्रीका हो जाएगा, और पंपास आपका अर्जेंटीना हो गया, साउथ अमेरिका। तो कौन सा मिलेगा? बारह का हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। वंदे मातरम किस राष्ट्रीय आंदोलन का मुख्य गीत था? तो वंदे मातरम जो था स्वदेशी आंदोलन का मुख्य गीत था। वंदे मातरम किस राष्ट्रीय आंदोलन का मुख्य गीत था? तो था स्वदेशी आंदोलन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। माउंट बेटन योजना के अंतर्गत कब पहली बार भारत विभाजन एवं पाकिस्तान निर्माण को स्वीकार किया गया था? तो माउंट माउंट बेटन योजना किसको कहते हैं? इसको हम 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को कहते हैं। इसी को 3 जून प्लान भी कहते हैं, इसको डिक्की स्माइल प्लान भी कहा जाता है माउंट बेटन योजना को। तो 3 जून प्लान इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है और न ही वह संसद में बैठता है, लेकिन वह संसद का अभिन्न अंग है? तो ये हैं आपके राष्ट्रपति। क्यों अभिन्न अंग है? क्योंकि जो भी लॉ बनता है इनके साइन के बिना नहीं बनेगा। संविधान सभा का चुनाव निम्नलिखित में से किस आधार पर हुआ था? तो संविधान सभा का चुनाव हुआ था वयस्क मताधिकार के आधार पे। वयस्क मताधिकार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान में कौन सा भाग और अध्याय संघ और राज्यों के बीच विधायी संबंधों को बताता है? तो ये हो जाएगा आपका भाग 11 और अध्याय 1 में विधायी संबंध के बारे में जिक्र किया गया है।
नेक्स्ट है, किस संविधान संशोधन द्वारा मतदान करने की न्यूनतम उम्र सी, सीमा 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया था? तो ये आपका इकसठवां संविधान संशोधन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया था। इकसठवां संविधान संशोधन कब था? 1989 के आसपास। यहीं पे आपका इसी की वजह से जो है इलेक्शन कमीशन में एक मेंबर, एक मेंबर बॉडी से इसको तीन मेंबर बॉडी कर दिया गया था। नील आंदोलन का जमकर समर्थन करने वाले हिंदू पैट्रियट के संपादक थे एच सी मुखर्जी, तो यानी हरीश चंद्र मुखर्जी। तो हिंदू पैट्रियट किसने लिखा है? तो ये है आपके एच सी मुखर्जी या फिर हरीश चंद्र मुखर्जी। निम्नलिखित में से किसने हिंदी भाषा को भारत की राष्ट्रभाषा के रूप में स्वीकारा व पहली बार स्वराज्य शब्द का प्रयोग किया? तो पहली बार स्वराज्य शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो दयानंद सरस्वती ने किया था। निम्नलिखित में से किसने हिंदी भाषा को भारत की राष्ट्रभाषा के रूप में स्वीकारा था और पहली बार स्वराज्य का प्रयोग किया था? दयानंद सरस्वती। इन्होंने 1875 में आर्य समाज की स्थापना किए थे। शुद्धि मूवमेंट भी इनसे रिलेटेड है और भी बहुत चीज कुछ इनका है। श्रम गहन उद्योग क्या है? श्रम गहन उद्योग जो होता है जहाँ पे अधिक श्रमिक आते हैं, तो अधिक श्रमिकों की आवश्यकता होती है, तो ये आपका श्रम गहन उद्योग कहलाता है। निर्धनता का दुष्चक्र किसने दिया था? तो ये था आपका रेगनर नर्स नर्कशे ने दिया था। निर्धनता का दुष्चक्र जो आपका नर्कशे ने दिया था, याद रखना है। एडम स्मिथ का क्या था आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइएगा। वेल्थ ऑफ नेशन मैंने याद है, वेल्थ ऑफ नेशन क्या है? एडम स्मिथ का है बस। वेदात्राई क्या हो जाएगा? वेदात्राई में आपका अथर्ववेद नहीं आता है, याद रखना है। तो यहाँ से अथर्ववेद काटिए, यहाँ काटिए, यहाँ काटिए, आंसर हो जाएगा आपका ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद हो जाएगा। याद रखना है वेदात्राई में, वेदात्राई में अथर्ववेद नहीं आता है, तो आपका डायरेक्ट आंसर ये हो जाएगा ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद हो जाएगा। मुद्रा स्फीति तथा देखो यहाँ पे याद रखना है, ऋग्वेद तो आपको पता ही है, सामवेद म्यूजिक से संबंधित हो जाएगा, यजुर्वेद हो गया यज्ञ से संबंधित, और अथर्ववेद हो जाएगा आपका जादू टोना से संबंधित। मुद्रास्फीति का बेरोजगारी के संबंध में क्या दर्शाता है? तो मुद्रास्फीति और बेरोजगारी को बताता है फिलिप कर्व। मुद्रास्फीति और बेरोजगारी को बताता है फिलिप कर्व बताता है। लॉरेंस कर्व क्या बताता है? तो ये बताता है आपका इनइक्वालिटी बताता है। लॉरेंस कर्व जो है इनइक्वालिटी बताता है, याद रखना है। नेक्स्ट है बुग्याल तथा प्यार। बुग्याल तथा प्यार जो है घास के मैदान कहाँ पे मिलते हैं? ये मिलता है आपके उत्तराखंड में। बुग्याल और प्यार घास के मैदान मिलते हैं उत्तराखंड में।
और यही जम्मू कश्मीर में क्या मिलता है? मर्ग मिलता है, गुलमर्ग, ये सब हो गया। जलवायु परिवर्तन का क्या कारण है? तो ग्रीन हाउस हो जाएगा, प्रदूषण हो जाएगा और ओजोन परत का क्षरण हो जाएगा, सारे के सारे इसमें आ जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यक्ष कर है? प्रत्यक्ष कर, प्रत्यक्ष कर क्या था? इससे पहले हम लोगों ने वीडियो में क्या देखा था कि हमारा निगम कर जो है प्रत्यक्ष कर है, तो ये होगा नहीं, ये होगा नहीं, और अरे ये जो सीमा शुल्क है प्रत्यक्ष कर नहीं होता है, तो प्रत्यक्ष हटा दिए, तीन हटा दिए, तीन हटा दिए। अब हमको पता था कि निगम कर क्या होता है आपका डायरेक्ट टैक्स होता है, प्रत्यक्ष कर होता है, तो यहाँ पे टू तो होगा ही, इसमें टू नहीं है, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो निगम कर क्या है? प्रत्यक्ष कर है, और सीमा शुल्क आपका अप्रत्यक्ष है। पारिस्थितिकी शब्द किसने दिया था? तो पारिस्थितिकी अगर हिंदी में अगर बात करते हैं इकोसिस्टम, इकोसिस्टम हिंदी नहीं है, इंग्लिश में इकोसिस्टम दिया था आपका टांसले ने, और इकोलॉजी का शब्द दिया था आपका हैकेल ने। तो यहीं आपका इकोलॉजी पूछा, पारिस्थितिकी शब्द किसने दिया था? तो ये दिए थे हैकेल ने। इकोसिस्टम हो जाएगा टांसले और इकोलॉजी हो जाएगा हैकेल, अर्नेस्ट हैकेल पूरा नाम है। निम्नलिखित में से किस एक में ध्वनि की चाल सबसे अधिक होती है? तो ध्वनि की चाल जो होता है सॉलिड में अधिक होती है, वायु में कम होती है और जल में और कम होगी, तो सॉलिड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, तो लकड़ी में। विद्युत चुंबकीय तरंग क्या है? विद्युत चुंबकीय तरंग जो है आपका कैसा है? ये है अनुप्रस्थ तरंग है, यानी ट्रांसवर्स हो जाएगा, ट्रांसवर्स होगा, याद रखना है। निम्नलिखित में से वनस्पति पादप जगत का सबसे बड़ा समूह कौन सा है? तो अगर हम बात करें एनिमल, एनिमल का कौन सा है? एनिमल का सबसे बड़ा समूह है ऑर्थोपोडा। अब वहीं अगर प्लांट का बात करेंगे तो प्लांट का सबसे बड़ा है थैलोफाइटा, ठीक है, प्लांट में सबसे बड़ा थैलोफाइटा, एनिमल में सबसे बड़ा ऑर्थोपोडा होगा। लेकिन यहाँ पे पूछ रहा है कि इसका पादप जगत का, तो थैलोफाइटा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऊर्जा का पिरामिड कैसा होता है? तो हमेशा सीधा होता है। ऊर्जा का पिरामिड क्या होता है? हमेशा सीधा होता है, याद रखना है। सबसे ज़्यादा ऊर्जा किस में मिलेगा? सबसे ज़्यादा ऊर्जा प्लांट में मिलेगा। निम्नलिखित क्रांतियों में कौन सही सुमेलित नहीं है? खाद्य के लिए आपका हरित क्रांति है, दूध के लिए श्वेत क्रांति है, उद्यान के लिए सुनहरी क्रांति है, और ये जो है आपका गलत दे रखा है। वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक लिंगानुपात वाले राज्य कौन सा है? घटते क्रम में तो सबसे ज़्यादा केरल में है, उसके बाद तमिलनाडु में है, याद रखना है। तो यही आपका ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में सुमेलित करना है, तिलैया परियोजना किसका हो जाएगा? तो तिलैया परियोजना बराकर नदी पे है झारखंड में, पंचेत बांध जो है दामोदर नदी पे है, बनसागर सोन नदी पे है, रंजीत सागर जो है आपका रावी नदी पे है। तो पैंतीस का क्या हो जाएगा? ये ऑप्शन डी में आएगा।
निम्न में से कौन सा देश स्थल रुद्ध है? देखिए लैंडलॉक पूछा है तो या आपको जो है मेनली इसमें फेमस होंगे, या आपको देखिए मैं बताता हूँ इसका। उरुग्वे पराग्वे, पराग उरुग्वे में यू आता है, यू एक तरफ से खुला हुआ है तो ये आपका लैंडलॉक नहीं है, यही आपका लैंडलॉक नहीं है, उरुग्वे ही आपका लैंडलॉक नहीं है। बाकी सारे के सारे क्या पूछ रहा है, निम्न में से कौन सा देश स्थल रुद्ध है? तो यहाँ पे जो स्थल रुद्ध है आपका हो जाएगा छत्तीस का बी हो जाएगा आपका पराग्वे। सही बात है कि उरुग्वे और पराग्वे में क्या हो गया, उरुग्वे आपका लैंडलॉक नहीं है तो एक ही एक ही बचता है, पराग्वे आपका लैंडलॉक हो जाएगा। तो इस तरीके से अगर आपका आंसर पे आ सकते हैं, क्योंकि जहाँ पे उरुग्वे देगा वहाँ पे ऑप्शन में पराग्वे देगा, और जहाँ पराग्वे देगा वहाँ उरुग्वे देगा ही देगा, ताकि आप इन दोनों में कंफ्यूज हो जाएँ। तो जब हमको पता था कि ये लैंडलॉक नहीं है तो जाहिर सी बात है दूसरा वाला क्या हो क्या हो जाएगा, लैंडलॉक हो जाएगा। ग्रैंड कैनियन घाटी निम्न में से किस नदी की धारा से बनी तंग घाटी है? तो कौन सी नदी से बनी हुई है? तो कोलोराडो नदी से बनी है। तो ग्रैंड कैनियन घाटी जो है किस नदी से बनी है? कोलोराडो नदी से बनी है। निम्नलिखित में से कौन सी समिति भारत में पंचायती राज से संबंधित नहीं है? तो पंचायती राज से कौन कौन है? तो एल एम सिंघवी कमेटी है, थुंगन कमेटी है और बलवंत राय मेहता कमेटी है। दिनेश गोस्वामी समिति का संबंध है इलेक्ट्रल रिफॉर्म से, इलेक्शन रिफॉर्म से संबंधित है दिनेश गोस्वामी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा सिखों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र की व्यवस्था की गई थी? यानी सिख के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट लाया गया था किसमें? ये था आपका भारत सरकार अधिनियम 1919 में। 1909 में मुस्लिम के लिए लाया गया था और 1919 में आपका सिख के लिए लाया गया था। संविधान इसी को क्या कहते हैं? मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम कहते हैं, याद रखना है। यहाँ पे प्रोविंशियल में क्या था आपका डायरेक्टली लाया गया था प्रोविंशियल में। संविधान सभा की निम्नलिखित समितियों में से किसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने नहीं की थी? तो जवाहरलाल नेहरू ने संघ की की थी, संघीय की की थी और प्रारूप संविधान की की थी, लेकिन प्रांतीय का क्या था आपके सरदार पटेल ने किया था, प्रांतीय वाला। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की संवैधानिक पीठ के निम्नलिखित में से किस फैसले में मृत्युदंड के सजा में दुर्लभतम दुर्लभ सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? तो यह रेयरेस्ट ऑफ द रेयर जो केस आएगा वो आपका बच्चन सिंह बनाम पंजाब राज्य 1980 का केस था ये 41। लव स्मैश और सर्विस किस में आते हैं? तो लॉन टेनिस में आएगा। स्मैश सीधा स्मैश से देखिए, स्मैश किसमें आता है? सर टेनिस में आ जाएगा, टेनिस आएगा, बैडमिंटन आ जाएगा, स्मैश आ जाता है उसमें। टाइलर पुरस्कार संबंधित है पर्यावरण से। टाइलर पुरस्कार किससे हो जाएगा? पर्यावरण से हो जाएगा। किस भारतीय भाषा को इटालियन ऑफ द ईस्ट कहते हैं? तो इटालियन ऑफ द ईस्ट किसे कहा जाता है? तो तेलुगु को कहा जाता है। Italian of the east Telugu हो जाएगा। सारनाथ के धामेक स्तूप का निर्माण किस काल में हुआ था? तो मौर्य वंश के। किसने करवाया था? सिंपल सा है, अशोक ने करवाया था।
सारनाथ के धार्मिक स्तूप मौर्य वंश के अशोक ने बनवाया था। चंद्रगुप्त की बंगाल पर विजय किस अभिलेख से संबंधित है? तो ये जो अभिलेख से संबंधित है महास्थान से संबंधित है। चंद्रगुप्त की बंगाल विजय महास्थान अभिलेख में दिया हुआ है। चोल एवं तमिल राजवंश है, इसके, इसका राष्ट्रीय राजकीय चिन्ह क्या था? तो इसका बाघ था। चोल एवं तमिल राजवंश का राजकीय चिन्ह बाघ था। एलोरा की गुफाओं का संबंध किस धर्म से है? तो एलोरा में तीनों, तीनों आते हैं, तो बौद्ध आते हैं, जैन आते हैं, हिंदू आएंगे, तीनों आएंगे। तो वन टू थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। गांधी के नाम के पहले महात्मा जोड़ा गया था चंपारण सत्याग्रह के दौरान, किसने दिया था? रविन्द्रनाथ टैगोर ने दिया था। तो गांधी के नाम के पहले महात्मा जोड़ा जाता है चंपारण सत्याग्रह के दौरान। भारत में मुस्लिम शासन, शासक को किस शासक ने आरंभ किया था? तो मोहम्मद गौरी ने किया था। सबसे पहले मुस्लिम शासक किसने स्टार्ट किया था? मोहम्मद गौरी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। गजनी साम्राज्य के संस्थापक थे अलप्तगीन। गजनी साम्राज्य के संस्थापक थे अलप्तगीन हो जाएंगे। महमूद गजनी सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला पहला शासक था। महमूद गजनी सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला पहला शासक था। महमूद गजनी के दरबार में अलबरूनी, फिरदौसी, फारूखी और उतबी रहते थे। याद रखना है, महमूद गजनवी के टाइम में अलबरूनी, फिरदौसी, फारूखी और उतबी रहते थे। गजनी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया था। गजनी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया था। इसने पहला आक्रमण एक हज़ार में किया था और अंतिम आक्रमण दस सौ सत्ताईस में किया था। इसने दस सौ पच्चीस में प्रसिद्ध सोमनाथ मंदिर जो कि गुजरात में था उस पर आक्रमण किया था। मोहम्मद गौरी ने भारत पर पहला आक्रमण ग्यारह सौ पचहत्तर में किया था। मोहम्मद गौरी ने पहला। दूसरा आक्रमण ग्यारह सौ अठहत्तर में किया था, पाटन गुजरात पर किया। इस समय यहाँ का शासक भीमा द्वितीय था। जो दूसरा आक्रमण ग्यारह सौ अठहत्तर भीमा द्वितीय पे किया था। ताइवान का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में होता है गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में, जिसमें पृथ्वीराज चौहान जीत जाते हैं। तराइन का दूसरा युद्ध ग्यारह सौ बिरानवे में होता है गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में, जिसमें गौरी विजय हो जाता है और पृथ्वीराज चौहान को मार देता है। चंदावर के युद्ध में ग्यारह सौ चौरानवे गौरी और जयचंद के बीच में होता है और इसमें गौरी मोहम्मद गौरी जीत जाता है, जयचंद को मार देता है। हाथी गुम्फा अभिलेख जो आपका कलिंग नरेश खारवेल से संबंधित है। हाथी गुम्फा अभिलेख मोस्ट इंपॉर्टेंट कलिंग नरेश खारवेल से संबंधित है। जूनागढ़ अभिलेख रुद्र दमन से संबंधित है। ऐहोल अभिलेख पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है। मंदसौर अभिलेख यशोवर्मन से संबंधित है। मंदसौर अभिलेख किससे है? यशोवर्मन से संबंधित है। नासिक अभिलेख गौतम, गौतमी बालश्री से संबंधित है, नासिक अभिलेख। और भीतरी पिलर इंस्क्रिप्शन आपका स्कंदगुप्त हो जाएगा। भीतरी पिलर हो जाएगा आपका स्कंदगुप्त हो जाएगा। तो ये मेरा आज का सेट कंप्लीट होता है। मिलते हैं अगले सेट में, तब तक के लिए क्या करना है, टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, आप ज्वाइन कीजिएगा free mains answer writing series के लिए। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।